हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका रेप्लिका World में। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपना केवीएस का इंटरव्यू एक्सपीरियंस। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आपको पता ही है कि आजकल केवीएस के इंटरव्यू चल रहे हैं। जो मेरा इंटरव्यू था वो था for the subject PGT biology. तो पीजीटी बायोलॉजी के लिए ये जो हमारा इंटरव्यू था ये था कोलकाता में। वैसे तो जो इंटरव्यूज़ हैं वो पहले से ही चल रहे थे for the biology subject, but मेरा जो इंटरव्यू था वो सत्रह तारीख को था। तो सत्रह तारीख को हमें बोला गया था कि हमें साढ़े आठ बजे रिपोर्ट करना है सुबह फॉर the document verification और उसके बाद इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएगा। तो एज़ यूजुअल हम सत्रह तारीख को साढ़े आठ बजे से पहले ही वहाँ पर पहुँच गए थे। फिर हमारी साढ़े आठ बजे एंट्री हो गई। एंट्री होने के बाद हमें पहले जो हमारा इंटरव्यू लेटर था उसको देखा गया, हमारी बायोमेट्रिक हुई और उसके बाद हमें वेरीफाई किया गया। उसके बाद फिर हमें एक जगह बिठा दिया गया, एक बहुत बड़ा हॉल था जहाँ पे हम सबको बिठाया गया। अच्छा, इससे पहले पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि स्कूल के बाहर से ही हमें ये वाली चीज़ बता दी गई कि कितने सीरियल नंबर से लेके कितने सीरियल नंबर तक कौन से बोर्ड में जाएंगे बच्चे। कहने का मतलब ये है वहाँ पे डिफरेंट बोर्ड ऑफ इंटरव्यूअर थे, मतलब कि डिफरेंट पैनल थे इंटरव्यूअर के। तो यहाँ पर बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट करा गया था बिटवीन these panels. तो वहाँ पर सात पैनल्स थे इंटरव्यूअर के और उन सात पैनल्स में जितने भी वहाँ पर टोटल बच्चे आए थे इंटरव्यू के लिए उनको डिस्ट्रीब्यूट किया गया था। तो जो मेरा इंटरव्यू था वो पैनल फर्स्ट में था। अब पैनल का मतलब ये है कि डिफरेंट बस इंटरव्यूअर के ग्रुप्स थे और वहाँ पर बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया था। इससे आपका इंटरव्यू कब होगा इससे कोई लेना देना इस चीज़ से नहीं था। उसके बाद फिर जब हम वहाँ पे अंदर चले गए थे और हमारा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए मतलब हम लोग जाने वाले थे, तो पहले हमें एक हॉल में बिठाया गया और फिर वहाँ से हमें धीरे धीरे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रूम में ले जाया गया। जब हम डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रूम में गए तो हमें तीन फॉर्म्स दिए गए। एक हमारा चेकलिस्ट फॉर्म था, एक आपका कास्ट का था, जैसे मेरा ओबीसी है तो ओबीसी के लिए एक फॉर्म था, और एक हमारा नो नो कन्विक्शन फॉर्म था कि नो कन्विक्शन के मतलब कि आपको कोई आपके ऊपर केस वेस तो नहीं चल रहा, इस तरीके का एक फॉर्म था सिंपल सा। तीन हमें फॉर्म दिए गए थे। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया वहाँ पर। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में उन्होंने पहले ज़ेरॉक्स कॉपी मांगी हमारे से और उसके बाद फिर ओरिजिनल के साथ उसको मैच किया, सब्जेक्ट्स को देखा, सारी चीज़ें डिटेल जो है माइन्यूटली देखी और उसके बाद उसको ओके कर दिया गया। जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया गया तो उसमें दो एग्जामिनर्स थे। पहले एक एग्जामिनर ने बहुत ही बारीकी से देखा और उसके बाद दूसरे एग्जामिनर ने ब्रीफली उसको देखा और उन्होंने इसको ओके कर दिया। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद हमें जहाँ पर इंटरव्यू हो रहा था वहाँ पर भेजा गया। यहाँ पर जिन लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया था उनको इंटरव्यू के लिए भेज दिया गया। मतलब ऐसा नहीं था कि जिसका सीरियल नंबर है उस हिसाब से इंटरव्यू के लिए भेजा जाएगा, जिसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पहले हो जाएगा उसको इंटरव्यू के लिए भेज दिया जाएगा।
इसके बाद I was waiting for my chance, हम अपने टर्न के लिए मैं वेट कर रही थी। तो बाहर बैठे हुए थे हम ऐसे ही नॉर्मली, कुछ बच्चे भी मतलब और भी कैंडिडेट्स मिले। तो उसके बाद फिर फाइनली जो मेरा नंबर था वो आ गया इंटरव्यू के लिए। तो अब यहाँ पे इंटरव्यू जो था वो 15 से 20 मिनट के लिए चल रहा था सभी कैंडिडेट्स के लिए, किसी का 20 मिनट किसी का 15 मिनट, तो अच्छा टाइम वो लोग ले रहे थे। तो जब मेरा चांस आया तो मैं फिर अंदर गई और अंदर जाने के बाद मैंने उनसे अंदर आने के लिए मतलब कि पूछा और उसके बाद फिर जैसे ही मैं वहाँ पर गई मैंने उनको ग्रीट किया और उन्होंने मेरे को बोला कि आप बैठ जाइए। सो मैं वहाँ पर जाकर बैठ गई। तो उन्होंने सबसे पहले मुझसे पूछा कि tell us something about yourself, मतलब अपने बारे में बताइए। तो जाहिर सी बात है ये तो एक्सपेक्टेड था कि पहला क्वेश्चन वो यही पूछेंगे, तो मैंने अच्छी तरीके से उन्हें अपने बारे में बताया। और उसके बाद फिर उन्होंने मेरे से पूछा कि आपका सब्जेक्ट बायोटेक्नोलॉजी है, because I am M S C in biotechnology, तो उन्होंने मेरे से ये वाली चीज़ पूछी, मैंने कहा यस। अब वहाँ पर चार लोग बैठे हुए थे इंटरव्यू पैनल में, तो एक मैम थी जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट थी, एक और मैम थी और दो सर थे। तो यहाँ पर उनमें से जो मुझे लगता है कि जो दूसरे वाली मैम थी, she was definitely a psychologist, मतलब उन्होंने ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे, दो या तीन क्वेश्चंस मेरे से पूछे उन्होंने। बाकी दो हमारे सर भी थे जो मुझे लगता है एडमिनिस्ट्रेशन में रहे होंगे। तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट थी उन्होंने मेरे से पूछा कि so what topic you want to teach today, मतलब डेमो के लिए आप कौन सा टॉपिक तैयार कर कर आए हैं। तो यहाँ पर एक्चुअली थोड़ी सी मिस्टेक मुझसे मुझसे हो गई। हुआ ये कि मैंने उनसे बोला कि मैं फंगस टॉपिक पढ़ाना चाहती हूँ। अब देखिए फंगस जो है आ, मैं मतलब क्योंकि मैं टीचर भी हूँ इन अ प्राइवेट स्कूल, तो मैं अच्छे से जानती हूँ और बॉटनी पार्ट भी मेरा स्ट्रॉन्ग है और मैं अच्छे से पढ़ा सकती हूँ। तो इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना मैं फंगस टॉपिक लूँ, वो थोड़ा अच्छा भी लगेगा उनको, क्योंकि मैं बायोटेक वाली स्टूडेंट मतलब रही हूँ, बट मैं बॉटनी का एक टॉपिक ले रही हूँ तो उनको अच्छा लगेगा। तो मैंने ये फंगस का टॉपिक उनको बोला कि मैं ये पढ़ाना चाहती हूँ, तो उनको थोड़ा सा वो सरप्राइज़ हुई कि ये बायोटेक का टॉपिक क्यों नहीं ले रही हैं और उन्होंने बॉटनी का टॉपिक क्यों लिया। फिर भी उन्होंने मुझे कहा ओके आप जाइए और आप पढ़ाना शुरू करिए। तो फिर मैंने यहाँ पे पढ़ाना शुरू किया और मैंने अपना इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस पहले बच्चों को मतलब इस तरीके से एक्ट किया कि हाँ बच्चे मुझे गुड मॉर्निंग कर रहे हैं, सो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। उसके बाद फिर मैंने अपना इंट्रोडक्टरी क्वेश्चंस बच्चों से पूछने शुरू किए और फिर मैंने अपने टॉपिक को इंट्रोड्यूस किया और उसके बाद फिर मैंने वन बाय वन करके टॉपिक पढ़ाया। तो उन्होंने मेरे को बीच में कहीं रोका नहीं और मुझे उन्होंने टॉपिक पढ़ाने दिया। हालांकि जो डेमो था वो ज़्यादा देर तक नहीं चला, मैक्स टू मैक्स तीन मिनट या चार मिनट उन्होंने मतलब कि चलने दिया और उन्होंने जो मैं टॉपिक पढ़ाती ऐसा नहीं बीच में रोक दिया। जब वो मेरा थोड़ा मतलब टॉपिक एक जगह पे पहुंच गया तब उन्होंने मुझे बोला कि ओके अब कम here sit down. तो फिर मैं आ गई वहाँ से। तो अब यहाँ पे आ, मैंने जो डेमो था वो तो अच्छा दिया, बट यहाँ पे फिर उन्होंने मेरे से जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट थी उन्होंने मेरे से एक क्वेश्चन पूछ लिया फंजाई से रिलेटेड जो एक्सपेक्टेड नहीं था मुझे कि वो मेरे से पूछेंगी। उन्होंने मेरे से पैरासेक्सुअलिटी के बारे में पूछा और मैं उसके बारे में पढ़कर नहीं गई थी, तो इसलिए मुझे नहीं पता था, तो वो चीज़ मुझे नहीं पता थी। तो उन फिर उन्होंने बोला कि आप ये टॉपिक पढ़ा रहे हैं और आपको पैरासेक्सुअलिटी नहीं पता है तो ऐसे कैसे चलेगा। उन्होंने मुझे ये वाली चीज़ बोली, तो मैंने बोला कि मैम अभी मैं रिकॉल नहीं कर पा रही हूँ कि पैरासेक्सुअलिटी में क्या था। उसके बाद फिर उन्होंने मेरे से और फंगस के बारे में क्लासिफिकेशन वगैरह पूछा, काफ़ी क्वेश्चंस उन्होंने पूछे। तो इतना सब कुछ हुआ। तो उसमें से जो उन्होंने मेरे से क्वेश्चन पूछे तो कुछ क्वेश्चंस थोड़े एमएससी लेवल के भी थे, मतलब जैसे बुक का नाम पूछ लिया, इस तरीके के क्वेश्चंस उन्होंने मुझे पूछे जो मैं नहीं बता पाई, दो तीन क्वेश्चंस। इसके बाद फिर क्या हुआ, उन्होंने फिर मेरे से और क्वेश्चंस पूछे, like from biotechnology, from microbiology, from other chapters of botany and from ecology, बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जो मुझे लगा कि मैं सक्सेसफुली उनका आंसर दे पाई। इसके बाद फिर एक सर थे, उन्होंने मेरे से क्वेश्चन पूछा पॉक्सो एक्ट के बारे में कि पॉक्सो एक्ट क्या है, तो मैंने उनको बता दिया कब उसको लागू किया गया था, वो मैंने उनको बता दिया। इसके बाद एक सर थे, उन्होंने कहा कि you are from Uttarakhand, तो उत्तराखंड में ऐसे कौन से फ्लोरा एंड फोना हैं जो खासियत है वहाँ की, तो ये क्वेश्चन उन्होंने मेरे से पूछा। फिर जो मैम थी, which I think she was a psychologist, तो उन्होंने मेरे से पूछा कि अच्छा आपकी जो यूनिवर्सिटी है वो श्रीनगर में है, तो वहाँ पर दो नदियाँ मिलती हैं, कौन सी वो दो नदियाँ हैं जो वहाँ पर मिलती हैं। उसके बाद उन्होंने मेरे से बायोटेक का एक क्वेश्चन पूछा कि I don't know more about much about biotechnology, but I want to know some food items which we eat almost daily and they are related to biotechnology. मतलब बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ फूड आइटम है जो हमेशा हमारे टेबल पे सर्व होते हैं, क्या है वो, ये क्वेश्चन उन्होंने मेरे से पूछा। तो इस तरीके से और भी क्वेश्चंस पूछे गए थे। इसके बाद लास्ट में जो बायो वाली मैम थी उन्होंने मेरे से एक क्वेश्चन पूछा, बुक का नाम था कोई, उन्होंने पूछा कि आप जानते हैं इस बुक के बारे में, किस चीज़ के बारे में, इनके ऑथर कौन है। तो honestly I was not having any idea, I did not have any idea about that, मैंने कभी सुना भी नहीं था उस बुक के बारे में। तो ये मुझे लगा कि थोड़ा सा ड्रॉबैक रहा। इसके बाद फिर जो वो मैम थी, दूसरे वाली मैम जो थी, उन्होंने मेरे से एक आखिरी क्वेश्चन पूछा कि this will be the last question for you, why we choose you over other candidate, हम आपको ही क्यों चूज़ करें, दूसरे कैंडिडेट्स भी तो हैं, उनको क्यों ना चूज़ करें, why we choose you over them. तो उन्होंने मेरे से एक क्वेश्चन पूछा, तो फिर मैंने इस चीज़ का भी आंसर दिया जितना मैं बेस्ट दे सकती थी। तो उसमें मैंने बस इस चीज़ का ध्यान रखा कि मैंने उनको बोला कि मेरी जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं और जो मेरा टीचिंग स्टाइल है वो बहुत ज़्यादा आ, मतलब अच्छा है, या मैंने उनको ऐसे बोला कि मेरी कम्युनिकेशन स्किल्स और मेरा टीचिंग स्टाइल जो है वो मेरी स्ट्रेंथ है, और जो स्टूडेंट्स हैं डिफरेंट बैकग्राउंड के और डिफरेंट लर्निंग एबिलिटी के, वो मेरे से ईजिली कनेक्ट कर पाते हैं। और जब मैं पढ़ाती हूँ तो जब मैं क्लास में जाती हूँ उससे पहले मैं अपने लेसन को प्लान कर लेती हूँ, एक्टिविटीज़ भी ऑल मैं पहले ही प्लान कर लेती हूँ। उसके बाद जब मैं क्लास में जाती हूँ तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं जितना हो सके उतने प्रैक्टिकल तरीके से पढ़ाऊँ। तो जब मैंने ये वाली चीज़ बोली तो उन्होंने मुझे घुमाने की कोशिश करी कि प्रैक्टिकल मतलब क्या, आप बच्चों को क्लास से बाहर लेके जाते हैं कि हर क्लास में गार्डन में घुमा कर लेकर आ रहे हैं, या क्या प्रैक्टिकल करते हैं? तो मैंने उनको बोला कि मैम वो तो ये डिपेंड करता है कि लेसन क्या है और उस समय की मांग क्या है, what is the need of the hour. मैंने उनको ये वाली चीज़ बोली। मैंने बोला फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कोई बॉटनी का टॉपिक पढ़ा रही हूँ, लाइक एस्टिवेशन पढ़ा रही हूँ, मतलब कि पेटल्स किस तरीके से अरेंज होते हैं फ्लावर में, ये अगर मैं पढ़ा रही हूँ, या फिर लीव्स किस तरीके से अरेंज होते हैं ये मैं पढ़ा रही हूँ, तो मैं बच्चों के लिए वो ट्विग्स लेकर जाती हूँ, मतलब कि वो पौधे लेकर जाती हूँ, मैं उसका कोई एक छोटा सा पार्ट में लेकर जाऊँगी, उसका फ्लावर लेकर जाऊँगी, ऐसे ही मैं लेकर जाती हूँ और बच्चों को प्रैक्टिकली दिखाती हूँ। इसके बाद एट टाइम्स मैं उनको लैब्स में, लैब में भी लेकर जाती हूँ, परमानेंट स्लाइड दिखाती हूँ, और इसके अलावा उन आ, मतलब उनको मॉडल्स वगैरह दिखाती हूँ, और अगर ज़रूरत पड़ती है तो गार्डन में भी लेकर जाती हूँ। तो इस तरीके से मैंने उनको बताया और भी मैंने काफ़ी चीज़ें बताई थी, तो मुझे लगा कि वो इस आंसर से सेटिस्फाई थे। तो इस तरीके से फिर उन्होंने मुझे बोला कि ओके you can go. फिर मैं वहाँ से आ गई। तो इस तरीके से आ, मेरा इंटरव्यू हुआ। तो अब मैं आपको इसमें ये वाली चीज़ कहना चाहूँगी कि मैं ये सोच रही थी कि वो मेरे से सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन पूछेंगे, क्लासरूम बेस्ड क्वेश्चन पूछेंगे, तो ऐसा उन्होंने कुछ भी नहीं पूछा। ना ही उन्होंने ये पूछा कि अगर हम आपकी पोस्टिंग, मतलब अगर आपको पोस्टिंग दूर मिलती है, जो कि चांसेस होते हैं, तो आप क्या करेंगे, या इस तरह के कोई भी क्वेश्चन उन्होंने नहीं पूछे जो मैं इतने ज़्यादा प्रिपेयर करके गई थी। मेरा main focus situational based question पे था, बट उन्होंने मेरे से ऐसा कोई भी सवाल नहीं पूछा। वो सब्जेक्ट पर स्टिक थे, वो सब्जेक्ट पर ही थे, ठीक है। तो मैं ये कहना चाहूँगी आपको कि इंटरव्यू में हम नहीं कह सकते कि इंटरव्यूअर क्या पूछेगा। देखिए ऐसा बोल रहे थे कुछ लोग कि सब्जेक्ट की नॉलेज जो है वो चेक नहीं करेंगे वो आपकी ज़्यादा, क्योंकि सब्जेक्ट के बारे में तो वो आपसे पूछ चुके हैं। और मुझे भी ऐसी ही चीज़, यही चीज़ लग रही थी, मैंने बहुत लोगों से पूछा भी था तब। बट देखिए हम कुछ नहीं कह सकते, डिफरेंट पैनल डिफरेंट तरीके से इंटरव्यू ले रहे होंगे वहाँ पर भी और ऑल ओवर इंडिया भी, तो सबका अपना अपना तरीका होता है। आप नहीं कह सकते कि वो आपसे सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन पूछेंगे, आप नहीं कह सकते कि वो सब्जेक्ट के पूछेंगे, आप कुछ नहीं कह सकते। बस आप इतना ध्यान रखिएगा कि आपके सब्जेक्ट पर आपकी मास्टरी होनी चाहिए, आपका कोई भी सब्जेक्ट है आपकी मास्टरी उस पर होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद बाकी की सब चीज़ें हैं। सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन भी आप तैयार करके जाइए, बट सब्जेक्ट का ध्यान रखिए। दूसरी चीज़ मैं आपको कहना चाहूँगी कि जो आपकी स्ट्रेंथ है ना, वही टॉपिक आप पढ़ाइए वहाँ पे।
अगर आप ज़्यादा दिमाग लगाएंगे और आप ये सोचेंगे कि हम ये नहीं ये पढ़ा दें ऐसे ऐसे, तो ऐसा मत करिए। जिसमें आप कंफर्टेबल हो वही टॉपिक आप तैयार कर कर लेकर जाइए। अगर वो आपसे बोले कि नहीं आपको ये नहीं पढ़ाना है, कोई दूसरा टॉपिक पढ़ाइए, तो इसलिए मैंने आपको बोला था दो तीन टॉपिक तैयार कर कर आप जाइए। तो अगर वो अपने मन से दे तो फिर आप इसमें कुछ नहीं कर सकते, बट आप अपना बेस्ट टॉपिक ही पढ़ाइए। अगर आपको थोड़ा भी डाउट है उस टॉपिक में तो आप मत पढ़ाइए। हो सकता है आप अच्छा पढ़ा दें, बट उसमें से वो जो क्वेश्चन पुटअप करें वो एमएससी लेवल के भी कर सकते हैं, तो थोड़ा आपको इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आप पीजीटी के लिए जा रहे हैं, अगर आप टीजीटी के लिए जा रहे हैं तो फिर वो आपसे बीएससी लेवल का पूछेंगे। तो इस तरीके से आपको इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है अपने इंटरव्यू के टाइम में। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको कॉन्फिडेंस बनाए रखना है। कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर कॉन्फिडेंस आपका लूज़ होता है तो वहीं पे फिर आपका जो पॉइंट है वो कटना शुरू हो जाते हैं। तो आपको नहीं आ रहा है तो आप बोले कि मैम I don't know या सर I don't know, आप दूसरा क्वेश्चन पूछ लीजिए, ये मुझे नहीं आता या मैं ये रिकॉल नहीं कर पा रही हूँ। तो इस तरीके से पोलाइटली आप बोल, बोल सकते हैं, but you have to be confident in your body language as well as in your speech. मतलब आपको दिखना चाहिए उन लोगों के that you are confident. तो इस तरीके से ये मेरा ओवरऑल एक्सपीरियंस रहा। देखिए, जैसे आप डिफरेंट लोगों से पूछेंगे तो आपको अलग-अलग एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, बट यहाँ पर कॉमन चीज़ बस यही है कि आपकी सब्जेक्ट पर आपकी पकड़ होनी चाहिए and you should be confident. आप जिस स्टेट से हैं उस स्टेट के बारे में भी वो सवाल पूछ सकते हैं, तो उस स्टेट के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो इस तरीके से ये था मेरा छोटा सा एक्सपीरियंस। I hope कि इस एक्सपीरियंस से आपको हेल्प मिलेगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और रेप्लिका World को सब्सक्राइब करें।